Hello everyone, welcome to drama fun. जीना सबसे सॉरी कह रही थी। चॉय उसे डांट देता है कि तुम यहाँ पर कर क्या रही हो। डायरेक्टर कांग डॉक्टर सीट को इस प्रोजेक्ट में से निकालने की बात कर रहा था। तो मैनेजर चॉय उसे कहता है कि डॉक्टर सीट को हाइमी का कॉन्सेप्ट नहीं पर जीना का कॉन्सेप्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा है, क्योंकि जीना का कॉन्सेप्ट नेचर से रिलेटेड था। डायरेक्टर कांग मैनेजर ओ से पूछते हैं कि आप तो डॉक्टर सीट से मिलने के लिए गई थी ना, वो कैसे आदमी है? तो मैनेजर ओ कहती है कि हमें गई थी, वो ना जॉनी डेप जैसे दिखते हैं। डायरेक्टर कांग उसकी ओर घूर कर देखते हैं तो वो कहती है कि प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना, मैंने जीना को भेजा था वहाँ पर उसे मिलने के लिए। जीना का नाम सुनते ही डायरेक्टर कांग अपना फैसला बदल देते हैं। वो कहते हैं कि आज से ही नूरी पार्क के लिए दो टीम काम करेगी, team A and team B. Team B जीना के हिसाब से चलेगी, यानी कि डॉक्टर सीट के हिसाब से चलने वाली है। ये सुनकर होंग जल्दी से अपनी साइड बदल देता है, वो जीना की टीम में आ जाता है। डायरेक्टर कांग के ये फैसले पर सभी लोग हैरान थे। होंग बाहर आकर जीना को सब ये बात बता रहा था। जीना कहती है कि अच्छा है कि मुझे अपना एक प्रोजेक्ट तो मिल गया, पर तुम मेरी टीम में आने के लिए क्यों राजी हुए? तो होंग कहता है कि ये इजी था इसीलिए। जीना कहती है कि कोई बात नहीं, ये मेरा पहला प्रोजेक्ट है तो मैं पूरी पूरी मेहनत करूँगी। आगे जीना होंग को तैफुन के पास ले जाती है। जीना तैफुन से कहती है कि ये है मिस्टर होंग, मेरे प्रोजेक्ट टीम पार्टनर, एंड ये है मिस्टर ह्यून, डॉक्टर ह्यून। होंग तो शौक हो जाता है कि ये डॉक्टर यून है, यानी कि मिस्टर पनौती ही डॉक्टर सीट है। तो वो कहता है कि हाँ मैं ही हूँ। एक सेकेंड के लिए तो होंग थोड़ा सोच में पड़ जाता है। आगे जीना नूरी पार्क प्रोजेक्ट के लिए थोड़े बहुत प्लान्स वगैरह बना रही थी। वहाँ पर पुलिस आती है एंड कहती है कि मिस्टर होंग कौन है। तैफुन कहते हैं कि ये रहे। तो पुलिस वाले उसको पकड़कर पुलिस स्टेशन ले जाते हैं। अगले सीन में हम देखते हैं कि ये सारे लोग पुलिस स्टेशन में खड़े थे। पुलिस वाला इन दोनों से कह रहा होता है कि एक्ट्रेस चा जुन यू ने इस होंग पर साइबर डिफेमेशन का केस किया है, क्योंकि ये पिछले पाँच सालों से उसके हर एक पोस्ट पर गंदे गंदे कमेंट्स कर रहा था। वो लोग तो शौक हो जाते हैं। पुलिस वाला कहता है कि उसने कुछ इस प्रकार के कमेंट्स किए थे, जैसे कि तुम्हारा फेस बहुत ही बड़ा है, तुम तो दादी माँ जैसी लगती हो, तुम्हारी माँ तुम्हें जन्म दे कर क्या खुश रही होगी, तुम्हें तो मर जाना चाहिए, तुम्हें मुझे टीवी में देखकर घृणा आती है, तुम हमेशा ही टीवी में ऐसा नाटक क्यों करती हो जैसे कि तुम बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हो। रुको ज़रा अभी और सुनो, तुम्हारा मुंह इतना गंदा है कि तुम्हारे फ्रेंड्स और तुम्हारी फैमिली तुम्हें देखकर क्या सोचती होगी, वो लोग तुम्हारे साथ रह कैसे लेते हैं। जीना कहती है कि क्या हम लोग नेगोशिएशन नहीं कर सकते? तो पुलिस वाला कहता है कि उस एक्ट्रेस ने नेगोशिएट करने से मना कर दिया है, इसे तो अब भगवान ही बचा सकता है, इसे सात साल की सज़ा होगी और दस साल इसे सस्पेंड किया जाएगा।
या फिर उसे पचास मिलियन पेनल्टी के तौर पर भरने होंगे। ये दोनों ही अब घर वापस आ जाते हैं। जीना काफ़ी ज़्यादा परेशान थी क्योंकि ये इसका पहला प्रोजेक्ट था। ताइफून कहता है कि शांत रहो। जीना उस पर चिल्ला देती है कि क्या शांत रहूं, पर वो ताइफून का चेहरा देखकर कहती है कि प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, मैं काफ़ी परेशान हूँ, इसलिए मैंने तुम पर चिल्ला दिया। वो बैठ जाती है तो ताइफून भी उसके पास बैठकर कहने लगता है कि क्यों ना हम उस एक्ट्रेस के पास मिलने के लिए जाए एंड उसे भरोसा दिलाए कि वो अब बदल गया है, आज से वो आपके ऊपर बुरे बुरे कमेंट्स नहीं करेगा। जीना को ये मिशन इम्पॉसिबल लग रहा था। वो कहती है कि वो एक्ट्रेस हमसे मिलने के लिए राज़ी होगी, तो वो कहता है कि भले ही वो हमसे मिलने के लिए राज़ी ना हो, पर हम उसे दूर से देख तो पाएंगे ना। अब जीना अपने हिसाब से ही प्लानिंग करने लगती है। वो कंप्यूटर खोल के बैठ जाती है एंड होंग ने जितने भी बुरे कमेंट्स किए थे उस पर रिप्लाई करने लगती है एंड एक्ट्रेस की काफ़ी ज़्यादा तारीफ़ भी कर रही थी। वो कमेंट्स करने में पूरी रात लगा देती है एंड ऐसे ही सो जाती है। उसके सो जाने के बाद रात में ही ताइफून कहीं पर जाता है। वो उस एक्ट्रेस के पास गया था फ्लावर्स लेकर। अगले दिन जीना उठती है, पुलिस स्टेशन से उसे कॉल आता है कि अब होंग रिहा हो गया है तो आप उसे ले जा सकते हो। ताइफून वहाँ पर आता है तो जीना कहती है कि कहाँ चले गए थे तुम, तुम्हें पता है कि पूरी रात जग कर मैंने जो कमेंट्स किए थे इस वजह से वो एक्ट्रेस मान गई है। आगे ये लोग होंग को छुड़ाकर वापस लाते हैं। ये लोग बैठकर प्रोजेक्ट की तैयारी कर रहे थे। उसमें होंग कहता है कि ये पत्थर का गार्डन कैसा रहेगा। उस स्टोन टावर को देखकर ताइफून कहता है कि ये तो रियल में भी है। आगे ये लोग कहते हैं कि क्यों ना हम उस रियल वाले को देखने के लिए जाए। अगले सीन में हम देखते हैं कि सूजी एंड सांबा रास्ते से आ रहे थे। सांबा कहता है कि ये तो ताइफून की ही कार है। सूजी कहती है कि ये फिर से ट्रैश लड़की उसके साथ क्या कर रही है। सांबा कहता है कि उसके साथ ताइफून ने समंदर किनारे पूरी रात गुजारी है, अब ये कुछ ज़्यादा ही हो रहा है। सूजी कहती है कि पूरी रात वो ताइफून के पास जाकर कहती है कि मुझे भी तुम्हारे साथ आना है। आगे लोग उसी गार्डन में पहुंच जाते हैं। ताइफून सभी से कहता है कि ये जो गार्डन है सभी लोगों ने हाथों से बनाया है और जितने भी स्टोन यहाँ पर रखे हुए हैं वो लोगों की विशेष है। होंग उस जगह की पिक्चर्स को ले रहा था पर उसे टॉयलेट आने लगती है तो वो ताइफून को कैमरा थमा कर वहाँ से चला जाता है। ताइफून फिर उस जगह की पिक्चर्स लेने लगता है, साथ ही साथ में वो जीना की भी ले रहा था। सांबा एंड सूजी अकेले घूम रहे थे तो सांबा को मन करता है कि वो भी एक पत्थर पिरामिड में रखे। वो पत्थर रखने के लिए जाता है एंड विश भी मांग रहा था। इसी चक्कर में वो पत्थर का पिरामिड नीचे गिर जाता है एंड टूट जाता है। जीना एंड ताइफून वहाँ पर आते हैं। सांबा कहता है कि मुझसे गलती से ये हो गया है, चलो यहाँ से निकलते हैं। जीना भी कहती है कि चलो चलो यहाँ से भागते हैं, पर ताइफून उन्हें रोक कर कहता है कि हम ऐसे ही यहाँ से नहीं भाग सकते।
वो भले ही इंसान मर गया होगा, पर उसने अपने विशेष को एक एक पत्थर से जोड़ा होगा एंड इस पिरामिड को बनाया होगा। हम उसकी मेहनत को ऐसे ही ज़ाया नहीं होने दे सकते। यह सुनकर सभी लोग फिर से उस पत्थर की पिरामिड को बनाने लगते हैं एंड दिन से रात हो जाती है। रात में ये लोग किसी धर्मशाला जैसी जगह पर रुके थे। सूजी एंड जीना को एक ही कमरा मिला था। सूजी उसे पूछती है कि क्या तुम तैफून को पसंद करती हो? तो जीना कहती है कि मैं भला क्यों उसे पसंद करने लगी? तो सूजी कहती है कि अच्छा ठीक है, तो फिर तुम हमेशा ही उसके आसपास क्यों मंडराती रहती हो? जीना कहती है कि ये बस इत्तेफाक है। सूजी कहती है कि बार बार इत्तेफाक नहीं होते। मैं जानती हूँ कि तुम बहुत ही ज़्यादा चालाक हो, पर ताइवुन जितना तुम उसे समझती हो वो उसे काफ़ी ज़्यादा प्योर है, तो उसे पंगा मत लेना एंड उसका दिल भी मत दुखाना। आगे जीना सो जाती है, पर उसे नींद नहीं आ रही थी। वो सूजी की ही बातों को याद कर रही थी। वो जब बाहर जाती है ठंडी हवा लेने के लिए तो वो देखती है कि ताइफून तो म्यूज़िक बजा रहा है। वो ताइफून को ऐसे ही चुप कर देखने लगती है। अगले दिन हाइमी हिचुल से कहती है कि क्या आज रात हम दोनों साथ में डिनर करने के लिए जाए, पर हीचुल यानी कि डायरेक्टर कांग उसे मना कर देता है। आज छुट्टी का दिन था, पर जीना अपना प्रोजेक्ट पूरा कर रही थी एंड पीपीटी फाइल बना रही थी। उसकी फाइल कंप्लीट हो जाती है तो उसे भूख लगने लगती है। वो ऑफिस में ही नूडल्स खाने वाली थी। वहाँ पर डायरेक्टर कांगा आ जाते हैं। वो कहते हैं कि तुम यहाँ क्या कर रही हो, तुम ऑफिस में खाना नहीं खा सकती, यह अलाउड नहीं है। तो जीना कहती है कि माफ़ करना। तो डायरेक्टर कांग कहते हैं कि कोई बात नहीं, क्या हम दोनों साथ में लंच करने के लिए जा सकते हैं? जीना तो खुशी खुशी उसके साथ जाने लगती है। एलिवेटर से नीचे उतरने के बाद जीना कहती है कि मैं अपना यूएसबी तो लाना भूल ही गई। तो डायरेक्टर कांग कहते हैं कि ये इतना भी ज़रूरी नहीं है, बाद में तुम ले लेना। हाइमी उन दोनों को दूर से ही जाते हुए देख रही थी एंड उसे जलन होने लगती है। जब वो ऑफिस में आती है तो वो जीना की यूएसबी को देख रही थी। ये लोग साथ में लंच कर रहे थे एंड प्यार के बारे में बातें कर रहे थे। जीना कहती है कि प्यार करना अच्छी बात है, पर डेटिंग वगैरह मुझे बहुत ही एनोइंग लगता है। डायरेक्टर कांग कहते हैं कि हाँ, मैं भी ऐसा ही सोचता हूँ। जीना कहती है कि डेटिंग यूजलेस है, पर एक बार मैं ट्राई करना चाहती हूँ। तो डायरेक्टर कांग कहते हैं कि तो फिर मैं कैसा रहूँगा, अगर तुम चाहो तो मुझसे डेटिंग ट्राई कर सकती हो। जीना तो शौक थी एंड उसके हाथ से वाइन का ग्लास पूरा भर जाता है। तो डायरेक्टर कांग कहते हैं कि जीना उस तरफ देखो। जीना कहती है कि प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना। बाहर आकर जीना काफ़ी ज़्यादा शर्मा रही थी एंड डायरेक्टर कांग वहाँ से चला जाता है। अगले दिन इसकी मीटिंग का दिन था। जीना डायरेक्टर कांग से कहती है कि मीटिंग ख़त्म हो जाने के बाद मैं आपको आपका फाइनल जवाब दे दूँगी। मीटिंग स्टार्ट हो जाती है। हाइमी एंड जीना अपना प्रेजेंटेशन दे रही थी। जीना की जब बारी आती है प्रेजेंटेशन देने की तो उसमें तो उसकी ही फ़ोटो सारी थी। सभी लोग ये देखकर हंसने लगते हैं एंड जीना ने जो प्रोजेक्ट बनाया था वो वहाँ से गायब था। सो, इसी के साथ ये वाला एपिसोड होता है यहीं पर ही ख़त्म। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ उसे लाइक कर देना एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। Thank you for watching.